नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, मैं तो हमेशा से कहता हूं कि घर भले ही दो महीने छह महीने बाद में बनवाइए, एक बार में आपको नहीं बनाना है दोस्तों, पैसा उतना नहीं हो पा रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, दो तीन लेवल पे दोस्तों घर को बांट सकते हैं और घर बनवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस घर में जो गलती की गई है ये सिर्फ और सिर्फ मिस्त्री की गलती है, और ऐसे गलती से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए कि या तो सही जानकारी आपके पास होनी चाहिए, और दूसरी चीज ये है, आप देख करके बताइए दोस्तों, मालिक की तरफ से ईंट भी दिया गया है, सीमेंट भी दिया गया है, सैंड भी दिया गया है, साथ ही साथ दोस्तों कंक्रीट के लिए कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, बस उसको लगाने का जो तरीका है वो मिस्त्री का सरासर गलती है। सबसे पहले नीचे से ये स्टार्ट करते हैं, एक एक गलती मैं आपको बताते चलूंगा। जो ये टाई बीम दिया गया है ना, ये टाई बीम दिया गया दोस्तों, वो एक्चुअल में क्या होना चाहिए कि ग्राउंड बीम होना चाहिए। ग्राउंड बीम होता तो क्या फायदा होता, ये मैं आपको दिखा रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे प्लिंथ बीम दिया गया है, मतलब कि ये जो मिट्टी है ना, इस मिट्टी को यहाँ तक इस लेवल तक दोस्तों भरा जाएगा, ठीक है। मिट्टी का लोड इस वाली दीवार को चूंकि बाहर में गड्ढा है तो बाहर की तरफ ढकेलेगा दोस्तों, अंदर में तो मिट्टी ही रहेगा। और उस कारण से देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे अभी से ही यहाँ पे दरार आना बिल्कुल जो है वो आप देख सकते हैं कि दरार आना स्टार्ट हो गया है। और ये दरार दोस्तों दिन के साथ दोस्तों बढ़ता ही जाएगा, ये दरार अब घटने वाला नहीं है। थ्रू आउट आपको दोस्तों बाउंड्री दिखेगा अगर जूम करके दिखाऊं तो। दूसरा गलती आप देखेंगे यहाँ पे किस तरीके से दोस्तों कैसा ढलाई किया गया है, ये तो बताने की आवश्यकता नहीं है, जगह जगह पे हनी कॉम्ब है। एक चीज और देख लीजिए दोस्तों, पूरा का पूरा ईंट यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉलम में ईंट दोस्तों पूरा गया हुआ है, ये गलती है। एक चीज और ध्यान देंगे दोस्तों, ये कॉलम हमारा आपको मैं दूर से दिखा रहा हूं दोस्तों, और ये सारी चीजें जो है वो आपको सीखनी है और आपको अपने घर में नहीं करनी है। देख सकते हैं दोस्तों, किसी भी चीज को अगर ऊपर में घर बनता है या फिर अलग का ये बीम का जो लोड है दोस्तों वो सीधा अगर आपका कॉलम ट्रांसफर नहीं कर पाएगा तो क्या होगा कि आपका कॉलम बनाने का कोई मतलब नहीं है। लेकिन दोस्तों आप देख सकते हैं कॉलम खुद में ही सीधा नहीं है, तो आप मुझे बताइए कि ये लोड को ट्रांसफर किस तरीके से करेगा। ये जहां पे ही दोस्तों देखेगा कि कमजोर पार्ट है वहीं से दोस्तों ये जो है वो मुड़ना टूटना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए कहता हूं कि अगर आप घर बनवा रहे हैं तो दो दिन रुक जाइए, एक महीना रुक जाइए, लेकिन दोस्तों घर सही मिस्त्री के हाथ में दीजिए, ठेकेदार के हाथ में दीजिए, जिनके पास घर बनाने की अच्छी खासी एक्सपीरियंस हो। ऐसे लोगों को दीजिएगा तो आपके साथ धोखा होने का जो चांस है वो बहुत ही कम रहेगा दोस्तों। बगल में देखेंगे दोस्तों, आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो आपका ग्राउंड बीम दिया गया। कहीं भी आपको कोई भी इस तरीके का जो यहाँ पे आपको क्रैक दिख रहा है ना, कहीं भी क्रैक दिखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि सारा का सारा जो लोड है दोस्तों, ये बीम आपका कैरी कर रहा है और सीधे ग्राउंड को ट्रांसफ़र कर रहा है आपका कॉलम, ठीक है? तो बीच में धसने धसाने का कोई मतलब नहीं बन जाता। ये मिट्टी धसी है दोस्तों, मिट्टी तो धसेगी ही, ऊपर से दोस्तों इस मिट्टी को डाल दिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो चीज़ को समझे और सही तरीके से अपना घर का निर्माण करवाएँ। फिर मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।